Hello friends, welcome to good morning Bharat. Friends, लेकर के आ गए हैं computer sambandhit most important 25 questions। Friend, ये हमारा पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने बेसिक computer से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस को डिस्कस किए हैं। इस वीडियो में हम लोग आगे के जो 25 क्वेश्चंस हैं उसे क्या है डिस्कस करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस पार्ट में आपको ज़्यादातर computer भाषा से क्वेश्चन दिखने वाला है, तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। तो ये रहा फ्रेंड्स आपके सामने हमारा पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक computer भाषा है? ऑप्शन दे रखा है बेसिक, कोबॉल, फोर्ट्रॉन, पास्कल। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा friends? Option number C, Fortran क्या है इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमबी का प्रयोग किया जाता है मैग्नेटिक बिट्स के लिए, मेगाबाइट्स के लिए, मेगाबिट्स के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा friends? Option number B, MB का प्रयोग मेगाबाइट्स के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer भाषा कोबॉल किसके लिए उपयोगी है? व्यावसायिक कार्य के लिए, ग्राफिक कार्य के लिए, वैज्ञानिक कार्य के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो कोबॉल का प्रयोग किसके लिए किया जाता है फ्रेंड्स? व्यावसायिक कार्य के लिए। ऑप्शन नंबर ए क्या है सही आंसर हो जाएगा। आगे है, एक पेन ड्राइव है, क्या है फ्रेंड्स? एक स्थिर द्वितीय भंडारण एकक है, एक चुंबकीय भंडारण एकक है, एक हटाए जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक है या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि पेन ड्राइव को क्या है computer से अलग कर लिया जाता है, तो ये क्या होगा? एक हटाए जाने वाली द्वितीय भंडारण एकक होगा। ऑप्शन नंबर क्या है सी इस क्वेश्चन का सही आंसर रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई computer भाषा है फोर्ट्रॉन, पास्कल, कोबॉल, बेसिक। तो कौन सा सही हो जाएगा friends? Option number A, Fortran क्या है प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई computer भाषा है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय computer भाषा है। ऑप्शन है Fortran, Pascal, COBOL, C plus plus. तो कौन सा सही हो जाएगा friends? Option number C, COBOL क्या है अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय computer भाषा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस भाषा में सर्वाधिक उपयुक्त डॉक्यूमेंटेशन संभव है?
ऑप्शन दे रखा है Fortran, COBOL, Pascal, C plus plus. तो कौन सा सही हो जाएगा friends? Option number B, COBOL क्या है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फोर्ट्रान, एल्गोल, पास्कल आदि भाषाओं को सीखने के लिए किस भाषा को नींव का पत्थर कहा जाता है? C plus plus, BASIC, COBOL, इनमें से कोई नहीं। तो किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? बेसिक को क्या है, नींव का पत्थर कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जटिल वैज्ञानिक गणनाओं के लिए किस प्रोग्रामन भाषा का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है बेसिक, फोर्ट्रान, कोबॉल, पास्कल। तो किसका प्रयोग किया जाता है friends? Option number B, Fortran का किया जाता है वैज्ञानिक गणनाओं के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेसिक भाषा का प्रयोग निम्न में से किस कार्य के लिए किया जाता है? ऑप्शन दे रखा है वाणिज्यिक कार्यों के लिए, वैज्ञानिक गणना हेतु, बच्चों को सिखाने हेतु, प्रारंभिक भाषा को सिखाने हेतु। तो किसका प्रयोग किया जाता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर डी, प्रारंभ में सरल भाषा को सिखाने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा जिसे computer समझता है वह निष्पादित करता है कहलाती है। अमेरिकन भाषा, मशीनी भाषा, गुप्त प्रच्छन्न भाषा, इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहलाती है फ्रेंड्स? मशीनी भाषा। ऑप्शन नंबर बी क्या है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल का फुल फॉर्म क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मेल है, इलेक्ट्रिक मेल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मेल है, या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा friends? Option number A, electronic mail क्या है, ईमेल का फुल फॉर्म है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिकतर computer समझ सकता है अंग्रेजी भाषा सदृश उच्च स्तरीय निर्देश, बेसिक, कोई भी भाषा, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए, अंग्रेजी भाषा सदृश उच्च स्तरीय निर्देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, computer ग्रिड होता है। ऑप्शन ए है computer का एक हार्डवेयर घटक, ऑप्शन बी है एक सॉफ्टवेयर अवसंरचना जिसमें कई अभिकलन प्रतिष्ठान जुड़े होते हैं, ऑप्शन सी है सुपर computer का एक आदि प्रारूप। ऑप्शन डी है नाभिकीय अनुसंधान हेतु दीर्घ हेड्रॉन संघटनीय का एक हार्डवेयर घटक। तो कौन सा सही हो जाएगा friends? Option number B. Next question है, विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण किया गया किसके द्वारा? आईबीएम द्वारा, एप्पल द्वारा, विप्रो द्वारा या माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा? तो आप सभी को पता होगा फ्रेंड्स, जो विंडोज सॉफ्टवेयर है उसका निर्माण किसने किया है? माइक्रोसॉफ्ट ने किया है। ऑप्शन नंबर डी क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओरेकल है क्या है फ्रेंड्स? एक प्रचालन तंत्र है, शब्द संसाधक सॉफ्टवेयर है, डाटाबेस सॉफ्टवेयर है या उपयुक्त कोई नहीं। तो कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड्स? ओरेकल क्या है? एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन नंबर सी क्या है? सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन दे रखा है page maker, word star, M S word या उपयुक्त सभी। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। computer में पासपोर्ट सुरक्षा करती है किसका? हार्डवेयर के पुराने पड़ने से, सॉफ्टवेयर की त्रुटियों से, तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर सी, तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है कहलाता है। क्या कहलाता है फ्रेंड? मॉडेम कहलाता है, मॉनिटर कहलाता है, माउस कहा कहलाता है या ओसीआर कहलाता है। तो क्या कहलाता है फ्रेंड्स? मॉडेम कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए क्या है? सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वीडियो मेल से क्या भेजा जा सकता है? Graphics, video clips, video message, ये सभी। तो कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर डी, ये सभी क्या है? वीडियो मेल से भेजा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश है कौन सा है फ्रेंड्स? ऑप्शन दे रखा है जापान, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका या ब्रिटेन। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राज्य अमेरिका क्या है? विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटरों वाला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, computer साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन दे रखा है एक दिसंबर, दो दिसंबर, उन्नीस दिसंबर या बाईस दिसंबर। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, दो दिसंबर को क्या है? computer साक्षरता दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा द्वारा विकसित सर्वाधिक तेज सुपर computer है कौन सा है? Kalpana Chawla, Columbia, Blue Gene या परम। तो कौन सा सही हो जाएगा फ्रेंड्स? कोलंबिया क्या है? नासा द्वारा विकसित की गई सर्वाधिक तेज सुपर computer है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सिलिकॉन वैली कहा जाता है किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? बेंगलुरु, चेन्नई, कोलकाता या हैदराबाद। तो कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, बेंगलुरु को क्या है? भारत का सिलिकॉन वैली कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer है एनिक, सिद्धार्थ, परम या डीप। तो कौन सा सही हो जाएगा friends? Option number A, ENIAC क्या है? प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल computer है। तो ये था फ्रेंड्स computer sambandhit most important 25 questions. Friends video अगर आपको पसंद आया होगा, नॉलेजेबल लगा होगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें, ठीक है। और आगे इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलेंगे ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। और हाँ, उनके साथ रहिए, उनसे मिलिए, उनसे बात कीजिए जो आपके शरीर में एंटीबॉडी पैदा करता हो या एंटीबॉडी पैदा करती हो।